एक आदमी और उसका लड़का पहाड़ों में टहल रहे थे। अचानक लड़का नीचे गिर जाता है और उसके पाँव में चोट लग जाता है। दर्द के कारण वहाँ आह करके चिल्लाता है। लड़के के आश्चर्य में वह वह आवाज को दोहराते हुए सुनता है, कहीं पहाड़ में आह। जिज्ञासु होकर लड़का चिल्लाता है, तुम कौन हो? उसे उत्तर मिलता है, तुम कौन हो? और फिर वह पहाड़ पर चिल्लाता है, तुम कौन हो? पहाड़ जवाब देती है, तुम कौन हो? अब लड़का क्रोधित होकर चिल्लाया, तुम काया हो। उसे उत्तर मिलता है, तुम काया हो। वो अपने पिता की ओर देखता है और पूछता है, इधर क्या चल रहा है? आदमी मुस्कुराता है और कहता है, मेरे बेटे, ध्यान दो। आदमी फिर चिल्लाता है, तुम एक चैंपियन हो। पहाड़ जवाब देती है, तुम एक चैंपियन हो। लड़का हैरान था पर कुछ समझ नहीं पा रहा था। फिर पिता समझाते हैं, लोग इसे इको कहते हैं, लेकिन वास्तव में ये जीवन है। यह आपको वह सब कुछ देता है जो आप कहते या करते हैं। हमारा जीवन बस हमारे कर्मों का प्रतिबिंब है। अगर आप दुनिया में और प्यार चाहते हैं तो अपने दिल में और प्यार पैदा करें। यदि आप चाहते हैं कि दूसरे आपका सम्मान करें तो आपको पहले उनका सम्मान करना होगा। ये रिश्ता हर चीज़ पर, जीवन के सभी पहलुओं पर लागू होता है। जीवन आपको वह सब कुछ वापस देगा जो आपने उसे दिया है। कहानी का नैतिक है, आपका जीवन एक संयोग नहीं है। यह आपका प्रतिबिंब है। आज आप जो कार्य करते हैं वो आपके कल में प्रतिबिंबित होगा।